Hello, good evening guys, my name is Rahul Banoria and welcome to my channel. So दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक टॉपिक लेकर आया हूं जो कि हमारे geography सेक्शन से है, जो कि रिलेवेंट होता है mppsc mains, mppsc prelims या फिर अदर स्टेट PSCs के लिए, जो कि हमारे geography सेक्शन का पार्ट है Drainage system. तो आज हम इसके बारे में जानेंगे कि Drainage system क्या होता है, ड्रेनेज बेसिन क्या होता है और different type of drainage systems. So दोस्तों, एंड तक बने रहिए क्योंकि आपको इसमें काफ़ी सारी चीज़ें जो कि प्रीलिम्स में आपके काम आएंगी। जैसे कि जो अगर आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर देखें प्रीलिम्स UPSC का, तो उसमें रिवर्स को लेके काफ़ी क्वेश्चन आए हुए हैं कि कौन सी रिवर किसको ज्वाइन करती है, कौन सी रिवर का क्या टाइप है। सो हम इसको आज समझेंगे, इसके वेरियस टाइप्स को, और इसकी जो टर्मिनोलॉजी जो geography में यूज़ की जाती है हम उसको भी आज देखते हैं। सो दोस्तों, क्या होता है ना कि सबसे पहले ड्रेनेज बेसिन क्या होता है। तो ड्रेनेज बेसिन होता है कि जो भी रिवर सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक का जो पीरियड टाइम होता है, मतलब टाइम तो नहीं बोलेंगे, मतलब सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक का जो इसका एरिया होता है उसको हम बोलते हैं ड्रेनेज बेसिन। ठीक है, ड्रेनेज बेसिन, सोर्स से लेकर डेस्टिनेशन तक के एरिया को हम ड्रेनेज बेसिन बोलते हैं। ठीक है, तो अब हम जानते हैं कि different types of drainage system. ठीक है, तो हम इसको फॉलो करते हैं दो टाइप्स से, sequent drainage system और insequent drainage system. तो मैं आपको बताता हूँ कि जो sequent drainage system होता है वो क्या होता है। देखिए, sequent drainage system, इसमें जो रिवर्स होती हैं वो फॉलो करती हैं रीजनल स्लोप, ठीक है, मतलब जिस तरीके से आपके जैसे जो भी रिवर्स हैं पहाड़ों के बीच में से जाती हैं, ठीक है, जो भी उसका पाथ होता है वो उसी को फॉलो करती है, अपना कोई अलग से कोई नया पाथ नहीं बनाती। तो ठीक है, इसको हम बोलेंगे फॉलो टोपोग्राफी। ठीक है, और insequent रिवर्स क्या होती है, ये टोपोग्राफी को फॉलो नहीं करती, do not follow topography. जैसे कि बात करें हम इंडस रिवर, तो इंडस रिवर क्या है, जैसे कि वो एक insequent drainage system का एग्जांपल है। अब ये जो रिवर है ये कभी भी अपना पाथ ही बनाती है, मतलब मेक their own way. ये जो भी रीजनल टोपोग्राफी उसको फॉलो नहीं करती है, अब पहाड़ पत्थर जो भी स्लोप है उसको तोड़ फोड़ के निकल के अपना पाथ बना लेती है। लेकिन यही चीज sequent रिवर में नहीं होती, वो जो स्लोप होता है उसी को फॉलो करती हुई जाती है। तो अब जो sequent drainage system है तो उसमें भी सब टाइप्स हैं, जैसे कि एक है consequent, subsequent ऑब्सीक्वेंट और रीसीक्वेंट, ठीक है। तो ये चार टाइप के sequent drainage system के अंदर आते हैं, 2 3 4। अब मैं आपको एग्जाम्पल के थ्रू बताता हूँ, ये आप एग्जाम्पल के थ्रू ही समझिएगा, ये मत सोचिएगा कि ये रिवर इसकी है तो इसमें क्यों बता दी, तो ये सिर्फ आपको बता रहा हूँ। जो मैंने यहाँ गंगा Drainage system का एग्जाम्पल लिया हुआ है, आप देखेंगे इसमें, बट जो गंगा है वो सीक्वेंट रिवर Drainage system का पार्ट नहीं है, वो insequent का है। मैंने आपको समझाने के लिए ये लिया हुआ है। तो मेन जो देखिए, जैसे कोई भी समझो कोई भी स्लोप है, पहाड़ है, ठीक है, ये पहाड़ है, ये जो अगर इसका स्लोप ऐसा गया हुआ है, नीचे की तरफ गया हुआ है इसका स्लोप, तो जो ये मेन स्लोप या मेन पाथ को जो फॉलो करती है मेन रिवर, उसको बोलते हैं हम मेन consequent रिवर, ठीक है। ये देखिए, ये मैंने आपको समझाया हुआ है consequent रिवर। यहाँ पे मैं एग्जांपल ले रहा हूँ गंगा का कि consequent रिवर कौन सी होती है, जो मेन रिवर होती है जो अपना पाथ फॉलो कर रही है, मेन पाथ, ठीक है। अब दूसरे नंबर पे आती है सबसीक्वेंट रिवर। सबसीक्वेंट रिवर क्या होती है, जैसे कि जो मेन ट्रिब्यूटरी है, जैसे गंगा है, गंगा के अंदर कौन सी रिवर जाके मिलती है, यमुना, ठीक है। तो जो यमुना है वो किसका पार्ट हो गई, सबसीक्वेंट रिवर का, ठीक है। मेनली सबसीक्वेंट रिवर्स में क्या आती है, ट्रिब्यूटरीज आती है, जैसे गंगा, गंगा की ट्रिब्यूटरी क्या है, यमुना, ठीक है। तो गंगा हो गई मेन रिवर और मेन रिवर हो गई आपकी consequent रिवर, और यमुना हो गई ट्रिब्यूटरी, ट्रिब्यूटरी हो गई आपकी सबसीक्वेंट रिवर। अब रीसीक्वेंट थर्ड नंबर पे आता है, ठीक है, रीसीक्वेंट रिवर। तो रीसीक्वेंट रिवर क्या होती है, जो सबसीक्वेंट रिवर्स से जो जाके मिलती है वो होती है हमारी रीसीक्वेंट रिवर्स। तो देखिए यहाँ पे मैंने आपको क्या बताया, रीसीक्वेंट रिवर्स कौन सी है आपकी, जैसे चंबल, सिंध, बेतवा, केन, ये जाके मिल रही हैं यमुना के अंदर, ठीक है। अब यमुना जाके मिलेगी गंगा के अंदर, तो गंगा consequent, यमुना सबसीक्वेंट और चंबल, सिंध, बेतवा और केन ये हो गई आपकी रीसीक्वेंट रिवर। हाँ, अब बात करते हैं, ये हमारी लेफ्ट बैंक है और ये हमारी राइट बैंक है, ठीक है। तो अब जो लेफ्ट बैंक में से लेफ्ट बैंक का पार्ट है जो, और ऑब्सीक्वेंट क्या होता है ना कि ऑब्सीक्वेंट में कोई भी रिवर आ रही है, ठीक है, अब कोई भी रिवर आ रही है वो आपके अपोजिट डायरेक्शन में जाके उस रिवर, मेन रिवर को ज्वाइन करेगी, ठीक है। अब देखिए मेन जो भी रिवर आ रही होती है वो इसी फॉर्मेट में आ रही होती है, ऐसे हमेशा लेफ्ट बैंक से इस तरीके से आती है। तो अब क्या है ना, मेन अगर आप देखेंगे पाथ कैसा, ये पाथ है। अब ये कैसे ज्वाइन कर रही है ऑब्सीक्वेंट रिवर, अपोजिट पाथ में, तो इसको हम बोलते हैं ऑब्सीक्वेंट रिवर, ठीक है। तो ये चार चीज आप समझ गए होंगे। अब consequent रिवर मेनली वो होती है सबसे ज्यादा जो हमें पाई जाती है, आपको मिलेंगी पेनिनसुलर रिवर जिसको हम बोलते हैं, जैसे कि यहाँ पे बताया गया है कि गोदावरी और कावेरी, ये पेनिनसुलर रिवर है, क्योंकि ये क्या है ना, अब ये इतनी ज्यादा फास्ट मूविंग रिवर्स नहीं होती कि आपका जो स्लोप है उसको तोड़ फोड़ के निकल जाए। ये जो स्लोप होता है जो स्लो मूविंग के कारण ये उसी रास्ते को फॉलो करती है अपने पाथ को, ठीक है। तो ये मैंने आपको बताया सीक्वेंट रिवर्स Drainage system, ठीक है। अब इनसीक्वेंट की बात करते हैं तो इसमें दो टाइप के आते हैं, पहला होता है एंटीसीडेंट और दूसरा होता है सुपर इम्पोज्ड। एंटीसीडेंट क्या होता है ना कि ये जो मैंने आपको बताया एंटीसीडेंट होती है कि जो पाथ को फॉलो नहीं करती, do not affected by topography, ये अपना पाथ खुद बनाती है, मेक their own way, जैसे कि इंडस, सतलज, ब्रह्मपुत्र और गंगा। गंगा भी अपना पाथ खुद बनाती है। और सुपर इम्पोज्ड रिवर्स कौन सी होती है, इसका एग्जाम्पल है दामोदर, चंबल, बनास। ये क्या करती है ना, ये इसमें क्या होता है सुपर इम्पोज में, change their base during long years, मतलब जैसे कि ये एक सॉफ्ट बेड है जिसपे कोई भी रिवर फ्लो कर रही है, ठीक है। अब धीरे धीरे क्या होता है ना, इसमें वो होता है डेनुडेशंस होते हैं, वेदरिंग, इरोजन, ट्रांसपोर्टेशन, ठीक है, डिपोजिशन। तो अब इसमें क्या होता है, एक्सोजेनेटिक फोर्सेस लग रही हैं, ठीक है, जिसके कारण ये जो सॉफ्ट बेड रॉक है ये बहुत सालों बाद ये धीरे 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 इरोड होना चालू हो जाएगा और ये जो रिवर है यहाँ पे फ्लो ना होके यहाँ पे जो दूसरी बेड रॉक होगी उस पर फ्लो होने लग जाएगी। तो इसका मतलब है कि ये पाथ वही रखती है बट इसका बेस चेंज हो जाता है, ठीक है। तो इसको हम बोलते हैं सुपर इम्पोज रिवर्स। इसमें एक और प्रकार की रिवर्स होती है perennial river, get water from glaciers. इसमें 24/7 आपको फ्रेश वाटर मिलता है, ठीक है। तो दोस्तों ये एक छोटा सा टॉपिक था types of drainage system, hope so आपको ये समझ में आया होगा। तो जो भी डाउट्स हैं आपके इन टॉपिक्स को लेके तो आप मुझे कमेंट कर सकते हैं, कमेंट में अपने क्वेश्चंस डाल सकते हैं जो भी आपको पूछने हो। आपको अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करें, लाइक करें, दोस्तों तक पहुंचाएं, सब्सक्राइब करें मेरे चैनल को अगर आप नए हैं तो। मुझे भी काफ़ी मोटिवेशन मिलेगा अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करके रखते हैं। आगे आने वाले समय में आपको काफ़ी सारे वीडियोस मिलेंगे इसी तरीके से, जैसे मैंने समझा है आपको काफ़ी ईजी वे में आपको टॉपिक समझाऊंगा। तो अभी यही इस वीडियो को यहीं एंड करते हैं, मिलते हैं जल्दी से जल्दी नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।